नमस्कार, मैं Ravish Kumar. बिहार विधानसभा में आरक्षण की सीमा 50 से बढ़ाकर 65% करने का प्रस्ताव पास हो गया। आर्थिक आधार पर मिले 10% आरक्षण को अगर आप जोड़ लें तो राज्य में आरक्षण 75% पहुंच जाता है। भारत में आरक्षण लागू होने के बाद आरक्षण की राजनीति और उसकी समीक्षा पहली बार ठोस रूप से हो रही है और इसकी शुरुआत बिहार ने कर दी। आरक्षण की आड़ में बहुत से कठोर सवालों को पीछे रखा गया था, तरह-तरह के भ्रम फैलाए गए, आबादी के अनुपात को कभी भी सामने आने नहीं दिया गया और किसी जाति विशेष को लेकर धारणाएं फैला दी गईं कि अमुक जाति को ही आरक्षण का लाभ सबसे ज्यादा मिल रहा है, वह दूसरे का हिस्सा खा रही है। दरअसल बिहार का जाति सर्वे और सामाजिक आर्थिक सर्वे दो बातें साफ-साफ करता है। पहली बात, आरक्षण आबादी के अनुपात में कम दिया जा रहा है। दूसरी बात, आरक्षण मिलने के बाद भी सरकारी नौकरियों में उन आबादियों का प्रतिनिधित्व बहुत कम है, नहीं बढ़ा है। इसके कारण हम सभी जानते हैं।
झट से फॉर्म भरिए, फट से एग्जाम दीजिए, झट से ज्वाइन कीजिए। झट से फॉर्म भरिए, फट से एग्जाम दीजिए, झट से ज्वाइन कीजिए।
हाल ही में पटना के गांधी मैदान में 1 लाख से अधिक शिक्षकों को नियुक्ति पत्र दिया गया। इतनी बड़ी तादाद में सरकारी नौकरियां देने का चलन और उसकी राजनीति 90 के दशक के बाद खत्म हो गई थी। एक बार फिर से राजनीति में सरकारी नौकरियां वापसी कर रही हैं, तो यही समय है कि इस बार सही से आरक्षण की बात हो, आबादी के हिसाब से हर जाति के प्रतिनिधित्व की बात हो और ऐसा करने का आधार बिहार सरकार ने खुद ही देश को उपलब्ध करा दिया है। सरकारी नौकरियों में कमी के अलावा यह भी हुआ कि आरक्षण के पदों को भरने में तरह-तरह की चालाकियां की गईं। चालाकी करने वालों ने समाज और देश का बड़ा नुकसान कर दिया। अगर आरक्षण सही से और समय से दिया जाता रहता तो आज इसके फायदे की बात होती और इसका असर देश के लिए भी अच्छा होता। नतीजा बिहार का सर्वे बता रहा है कि आरक्षण के बाद भी सरकारी नौकरियों में आरक्षित वर्गों का उचित प्रतिनिधित्व नहीं है, तो उनका हिस्सा क्यों नहीं है? इस सवाल का जवाब देना होगा और यह सवाल पूछा जाएगा। इस सर्वे ने उदारीकरण की एक और चतुराई का भांडाफोड़ कर दिया है। सरकारी नौकरियों को गायब करने की चतुराई अब किसी भी दल के लिए भारी पड़ेगी। उन्हें सरकार के भीतर नौकरियां पैदा करने होंगे।
इसी के साथ आप दर्शकों को यह भी याद करना चाहिए कि अदाणी पूर्व एनडीटीवी पर हमने अपने प्राइम टाइम में naukri को लेकर, सरकारी नौकरियों को लेकर कितने एपिसोड किए। तब नेताओं ने इस सीरीज का मजाक उड़ाया। आज सरकारी नौकरियाँ हर राजनीतिक दल के घोषणा पत्र में हैं और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी भी नियुक्ति पत्र बांट रहे हैं। आबादी के हिसाब से देखिए तो बिहार का आंकड़ा अदालत से लेकर नीति बनाने वालों की गणित की समझ को भी चुनौती देता है, बल्कि पलट देता है। बिहार की आबादी में 15 प्रतिशत हिस्सा अगड़ी जातियों और अन्य प्रतिवेदित जातियों व अल्पसंख्यकों का है। आरक्षण के मसौदे में बिहार सरकार ने लिखा है कि आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग के लिए 10 प्रतिशत आरक्षण राज्य में उनकी आबादी प्रतिशत के संदर्भ में चौंसठ दशमलव पांच प्रतिशत की हिस्सेदारी दिखलाता है। ऐसा कैसे हो सकता है कि 15 प्रतिशत को चौंसठ प्रतिशत की हिस्सेदारी मिली हुई है? इससे तो यही नजर आता है कि जो पचासी प्रतिशत हैं उनकी आरक्षण में आबादी के संदर्भ में हिस्सेदारी बहुत कम है। बिहार की 13 करोड़ की आबादी में पिछड़े और अति पिछड़े वर्ग के तिरसठ प्रतिशत हैं। इस हिसाब से तो उन्हें आरक्षण बहुत कम मिला और अगर इसमें अनुसूचित जाति और जनजाति को भी शामिल कर लें तो पचासी प्रतिशत आबादी के पास कितना आरक्षण होना चाहिए? जाहिर है 50 प्रतिशत आरक्षण बहुत कम है, ज्यादा होना चाहिए। बिहार के सर्वे और आरक्षण के आंकड़े को ओबीसी के फ्रेमवर्क में देखा जा रहा है, लेकिन ऐसा करना इस सर्वे के साथ इंसाफ नहीं होगा। नए आरक्षण में अनुसूचित जाति के लिए आरक्षण को 16 से बढ़ाकर 20 प्रतिशत करने का प्रस्ताव है। बिहार में सबसे अधिक गरीबी अनुसूचित जनजाति में ही है, बयालीस दशमलव सात शून्य प्रतिशत गरीब हैं। अनुसूचित जाति में भी बयालीस दशमलव सात शून्य प्रतिशत लोग गरीब हैं और कई जातियों में गरीबों का प्रतिशत 50 से भी ज्यादा है, तिरपन प्रतिशत से भी ज्यादा है। अनुसूचित जाति की हर जाति में भयंकर गरीबी देखी गई, जो बता रहा है कि समाज के इस हिस्से तक सरकारी योजनाओं का लाभ किसी भी रूप में कम से कम पहुँचा है, न्यूनतम पहुँचा है। बिहार विधानसभा में पेश करने से पहले इस मसौदे को नीतीश सरकार ने अपने कैबिनेट में मंजूरी दे दी। इसके ड्राफ्ट को कानूनी रूप से काफी सतर्कता से लिखा गया है। बताया गया है कि आबादी के अनुपात में आरक्षण में कितनी कमियाँ रह गईं। आज भी सरकारी नौकरियों में अनुसूचित जाति, जनजाति, पिछड़ी और अति पिछड़ी जातियों का उनकी आबादी के अनुपात में बहुत कम प्रतिनिधित्व है।
इसलिए जरूरी है कि पिछड़े वर्ग के आरक्षण को बढ़ाकर 18 प्रतिशत और अत्यंत पिछड़े वर्ग के आरक्षण को बढ़ाकर 25 प्रतिशत और अनुसूचित जाति के आरक्षण को बढ़ाकर 20 प्रतिशत किया जाए। nitish kumar का कहना है कि राज्य में अनुसूचित जाति 19.7 प्रतिशत है, उन्हें 16 प्रतिशत से बढ़ाकर 20 प्रतिशत अधिक आरक्षण मिलना चाहिए। सरकारी नौकरियों के साथ साथ शिक्षण संस्थानों में भी आरक्षण की सीमाएँ बढ़ाने को मंजूरी दी गई है। राज्यपाल की मंजूरी के बाद अब इसकी किस्मत सुप्रीम कोर्ट में तय होगी, जहाँ पहले ही कर्नाटका और महाराष्ट्र के मामले में 50 प्रतिशत से अधिक का आरक्षण रद्द हो चुका है, मगर इस बार बहस का आधार बदल जाएगा। बिहार विधानसभा में सरकारी नौकरियों और शैक्षणिक संस्थानों में पैंसठ प्रतिशत आरक्षण का प्रस्ताव सर्वसम्मति से पास कर दिया गया। bjp ने भी विरोध नहीं किया।
सुना जा सुना जा।
नौ पार्टियों की सहमति से जाति आधारित गणना का निर्णय लिया गया। हाँ मतलब ढाई लाख करोड़ से ज्यादा आज जो हम लोग ढाई लाख करोड़ से ज्यादा राज्य सरकार को लगेगा। तो हम लोगों ने यही कहा है कि भाई एक एक मैंने पांच साल में पूरा करेंगे, पचास पचास लाख अगला बार जो आएगा जो कैबिनेट, तो उसी में ये सारी बातें मेंशन रहेगी। और उसके बाद हम तो आग्रह आपसे भी करते हैं कि अंदरूनी तौर पर केंद्र को भी कहिए कि बिहार एक गरीब राज्य है, विशेष राज्य का दर्जा अगर इसको मिल जाएगा तो पांच, अरे बैठे भाई तो भाई, अरे क्या बात है, आप नहीं साथ थे। अरे हम।
महोदय, भारतीय जनता पार्टी इसका पुरजोर समर्थन करती है महोदय। महोदय, केवल आज की बात नहीं है महोदय, हम जिस पार्टी के कार्यकर्ता हैं महोदय, हमारी जो, हमारा जो दल है भारतीय जनता पार्टी, वो हमेशा से इस बात की पक्षधर रही है कि जो समाज के कमजोर वर्ग के लोग हैं, जो किसी कारण से, विसंगतियों के कारण, सामाजिक विसंगतियों के कारण आर्थिक दृष्टि से कमजोर हो गए, राजनीतिक दृष्टि से पीछे रह गए या फिर सामाजिक कारण से पीछे रह गए, उन सबको बिना ऊपर उठाए हुए हम देश का विकास नहीं कर सकते हैं। ये हमारी पार्टी की मान्यता रही है महोदय।
सुप्रीम कोर्ट में बिहार सरकार कह सकेगी कि उसका फैसला ठोस सामाजिक और आर्थिक आंकड़ों पर आधारित है और सबके फायदे के लिए है। पैंसठ प्रतिशत आरक्षण करने का प्रस्ताव वह एक झटके में लेकर नहीं आई है, बल्कि इसके लिए तेरह करोड़ की आबादी का सर्वे कराया गया। संविधान के अनुच्छेद पंद्रह और सोलह में सकारात्मक कार्रवाई, अफर्मेटिव एक्शन के सक्षम प्रयासों की बात है, तो अब तक सही अनुपात में आरक्षण नहीं मिला है। जब तक नहीं मिलेगा, अनुपातों का संतुलन नहीं होगा, संविधान की यह भावना कैसे लागू होगी?
बिहार सवाल करेगा कि राज्य में अगड़ी जाति का अनुपात 15 प्रतिशत से कुछ अधिक है, मगर इसके गरीब तबके को 10 प्रतिशत आर्थिक आरक्षण मिला है। अगर इसे ही पैमाना बना लिया जाए तो उन जातियों को अधिक आरक्षण देने से कैसे रोक सकते हैं जो आबादी का पचासी प्रतिशत है। इसलिए बिहार से चली यह बहस अब राष्ट्रीय स्तर पर जाएगी और जो लोग इसे खारिज कर इन कठोर सवालों से बचने की कोशिश करते हैं उनके लिए मुश्किल होगा।
चाहे दलित समाज के हों बढ़ाया है, आदिवासी समाज का बढ़ाया है, पिछड़ा अति पिछड़ा का बढ़ाया गया है, तो ये तो काम किया गया, ऐतिहासिक काम किया गया है। तो ये bjp नहीं चाहती है कि किसी भी प्रकार से ये खबरें जो है जन जन तक पहुंचे।
सुप्रीम कोर्ट ने मई 2021 में मराठा आरक्षण को असंवैधानिक करार दिया। जस्टिस अशोक भूषण की बेंच ने कहा कि महाराष्ट्र में ऐसी कोई अप्रत्याशित स्थिति या अपवाद स्वरूप परिस्थिति नहीं है कि मराठा समुदाय को अतिरिक्त आरक्षण दिया जाए। लेकिन इसी सुप्रीम कोर्ट ने आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग को मिलने वाले आरक्षण और 103वें संवैधानिक संशोधन को तीन दो के बहुमत से सही माना। आर्थिक आधार पर आरक्षण का कोई प्रावधान नहीं है संविधान में, फिर भी इसे सही माना गया। तब भी जब सरकार की तमाम नीतियां आर्थिक आधार पर ही बनाई जाती हैं या ऐसा दावा किया जाता है, तो आरक्षण की बहस अब ठीक से होगी, हर राज्य में होगी। महाराष्ट्र में भी मराठा आरक्षण के संदर्भ में जातिगत सर्वेक्षण को टालना मुश्किल हो जाएगा। भारत में आरक्षण के विरोध का भी अध्ययन होना चाहिए कि किस-किस आधार पर इसका विरोध होता है। इसमें से एक है आरक्षण के आधार पर ही आरक्षण का विरोध होता है कि अमुक जाति ही सारा आरक्षण खा जा रही है। इसे लेकर तरह-तरह के भ्रम फैलाए जाते हैं। हाल ही में मुजफ्फरपुर की रैली में अमित शाह ने कह दिया कि सर्वे में मुसलमान और यादवों की संख्या ज्यादा दिखाई गई है। उन्होंने यह नहीं कहा कि ज्यादा दिखाने से क्या होगा, किस लिए दिखाई गई है, मगर यह बयान उसी भ्रम को हवा देता है कि आरक्षण का लाभ केवल यादवों को मिल रहा है, उन्हीं को मिलने वाला है। यह बात कभी-कभी खुलकर भी कही जाती है, मगर ज्यादातर दबी जुबान में कही जाती है।
सर्वे में क्या किया? यादव और मुस्लिम आबादी बढ़ाकर ईबीसी की आबादी को कम किया, अति पिछड़ा को पिछड़ा को अन्याय करने का काम ये लालू नीतीश की जोड़ी ने किया है।
अमित शाह जी आए तो देश के गृह मंत्री हैं, ठीक है, आए हैं, अच्छी बात है, लेकिन उनके भाषण से ऐसा लग रहा था जैसा उन्होंने कहा था कि बारहवीं के बाद इंटरमीडिएट करा रहे हैं, बारहवीं के बाद इंटरमीडिएट करवा रहे हैं, ये अमित शाह जी का मानना है और कहना है। तो हम कहना चाह रहे हैं, अभी हम सुने उनका बयान सुने हैं, उनका बयान ये सुने हैं कि ये जातीय जनगणना में यादव मुसलमान लोग का बढ़ा दिया गया, बाकी सब लोग का कम कर दिया गया। तो हम तो यही कहना चाहते हैं, अगर इतना ही गलत अगर हुआ है अमित शाह जी, तो देश भर में करा ले, कौन रोका है? और जितने जगह bjp शासित राज्य है वहां भी करवा ले जाति जनगणना, काहे नहीं करा रहे हो भाई? और ये आप बताइए ना, केंद्र में जितना कैबिनेट मंत्री बिहार से वो कौन है? ओबीसी है कि अति पिछड़ा है? जितने bjp के मुख्यमंत्री ओबीसी हैं, कितने ओबीसी हैं और कितना अति पिछड़ा, जरा बता दें। तो ये बकवास की बातें जो है उन्हीं के मुंह से शोभा देती है। यहाँ केवल जो है बकवास बोलने आते हैं, झूठ बोलने आते हैं, कुछ है नहीं उनके पास कहने के लिए। अब यहाँ कलम बांटा जा रहा है, naukri बांटी जा रही है, तो उस पर एक शब्द नहीं बोल रहे। बताए देश में बट रहा है कि नहीं बट रहा naukri? बताए उनके प्रदेश में naukri बट रहा है कि नहीं बट रहा? naukri जहाँ दी जा रही है वो वहाँ जंगल राज हो ही नहीं सकता, वहाँ मंगल राज है। जहाँ नहीं दी जा रही है नौकरियां वहां जो है जंगल राज है, ये समझना चाहिए उनको।
जाति के सर्वे से हर जाति के बारे में बनी बनाई धारणाएं टूट जा रही हैं। जैसे आम चर्चा में माना जाता है कि भूमिहार सबसे अमीर जाति है, लेकिन सर्वे बताता है कि अगड़ी जातियों में सबसे गरीब भूमिहार जाति से ही हैं। 27% भूमिहार गरीब हैं। मुसलमानों में शेख 25% गरीब हैं। सबसे कम गरीबी कायस्थ जाति में है, मात्र 13% कायस्थ गरीब हैं। यादवों के बारे में 100 धारणाएं टूटी हैं। lalu yadav की राजनीतिक सफलता के कारण इस जाति को लेकर कई तरह की चिढ़ पैदा की गई ताकि लोग इस जाति से नफरत करें। मीडिया के बाद राजनीति का भी इसमें सबसे बड़ा रोल रहा। कहा जाता है कि आरक्षण का लाभ केवल इसी जाति को मिला। यादव आबादी का 14% है, मगर मात्र एक दशमलव पांच पांच प्रतिशत यादव ही सरकारी नौकरियों में हैं। कुल एक करोड़ छियासी लाख यादवों में से केवल दो लाख नब्बे हजार के करीब सरकारी नौकरियों में हैं। यह भी कहा जाता है कि यादव ही ओबीसी में सबसे अमीर हैं, मगर ओबीसी वर्ग में सबसे गरीब इसी जाति से हैं, पैंतीस दशमलव आठ सात प्रतिशत। और आरक्षण के हिसाब से इनका प्रतिनिधित्व भी सामने आ गया। जैसे प्रभात खबर की हेडलाइन देखिए, लिखा है सरकारी नौकरियों में यादव सबसे आगे। यानी अब भी यह कोशिश चलती है कि बताया जाए कि यादव ही आरक्षण का सबसे ज्यादा लाभ ले रहे हैं, जबकि सर्वे ने बताया है कि आबादी के प्रतिशत के हिसाब से यादवों का बहुत कम हिस्सा सरकारी नौकरियों में है। जब भी कोई यादव मुख्यमंत्री होता है या पिछड़ी जाति का कोई भी होता है तो यह धारणा फैलाई जाती है कि थाने से लेकर हर विभाग में उनकी जाति के लोगों की तैनाती हो गई। लेकिन जब वे हैं ही नहीं सरकारी नौकरियों में, तो कहां से यह तैनाती जाति के हिसाब से संपूर्ण बताई जाती है। इसलिए जरूरी है कि ऐसी अफवाहों और धारणाओं का जवाब इसी तरह के सर्वे और सही आंकड़ों से दिए जाएं। सरकारी नौकरियों में सबसे अधिक सामान्य वर्ग के लोग हैं। कुल साढ़े बीस लाख लोगों में से छह लाख चालीस हजार से अधिक सामान्य वर्ग के हैं। सामान्य वर्ग में कुल दो करोड़ से अधिक लोग हैं और इनमें से छह लाख इकतालीस हजार सरकारी क्षेत्र में काम करते हैं। इसमें एक लाख बहत्तर हजार से अधिक ब्राह्मण हैं, भूमिहार एक लाख सत्तासी हजार से अधिक हैं, राजपूत एक लाख इकहत्तर हजार से अधिक हैं। आबादी के अनुपात में सबसे अधिक कायस्थ हैं, छह दशमलव छह आठ प्रतिशत यानी बावन हजार चार सौ नब्बे कायस्थ सरकारी नौकरियों में हैं। पहली बार किसी राज्य ने इस तरह का सर्वे पेश किया है, इस पर कम चर्चा है। nitish kumar के उस बयान की ज्यादा चर्चा है जो उन्होंने विधानसभा में दिया और जिसके लिए बाद में माफी मांगी। लेकिन जिस सर्वे ने आरक्षण को लेकर विकास के तमाम दावों की पोल खोल दी है, उसकी बातें कम हो रही हैं। केवल राज्य सरकार ही नहीं, विकास को लेकर केंद्र सरकार के तमाम दावों की पोल खुल गई। विकास भले अदानी और अंबानी के पास पहुंच रहा हो, एक प्रतिशत लोगों के पास पहुंच रहा हो, जिनकी दौलत से भारत की जीडीपी बढ़ती है और भारत दुनिया की तीसरी बड़ी अर्थव्यवस्था बनने वाला है, मगर यह डेटा बता रहा है कि विकास लोगों तक नहीं पहुंचा है। दरअसल इस सर्वे की यही ताकत है। आप इस पर बात करेंगे तो नजर केवल बिहार पर नहीं, पूरे देश पर जाएगी। बिहार सरकार ने हिम्मत का काम किया कि अपना सारा कच्चा चिट्ठा और रिकॉर्ड लोगों के सामने आधिकारिक रूप से रख दिया है। जब तक इस सच को स्वीकार नहीं किया जाएगा, आगे बढ़ने का कोई नया रास्ता नहीं निकलेगा। पटना स्टेशन पर प्लेटफॉर्म पार करते इन पांवों में झांक कर देखिए, आप बिहार का आर्थिक सर्वे कर सकते हैं। बिहार की गरीबी अपने पांवों में पहनकर चलती है। बहुत देर तक देखते रहने से आप हिसाब लगा सकेंगे कि भारत में अगर सस्ते जूते चप्पलों का उद्योग ना होता तो इस देश की आधी से ज्यादा आबादी नंगे पांव रह जाती। महंगे और ओरिजिनल ब्रांड के जूते आपको इन पांवों में कम नजर आएंगे। यहां की आबादी का चौंतीस दशमलव एक तीन प्रतिशत हिस्सा महीने में छह हजार रुपए से भी कम कमाता है। लेकिन जब आप इस आंकड़े में बीस हजार तक कमाने वालों को जोड़ देंगे तो सैंतालीस दशमलव छह सात प्रतिशत आबादी बहुत मामूली कमाई पर जी रही है। हाड़ तोड़ मेहनत करने वाला बिहार कितना कम कमाता है, उसकी सच्चाई बस अभी जाकर आधिकारिक हुई है। बिहार को आप किसी भी कोने से देखिए, Scorpio, Bolero, shopping mall, flyover के बीच से निकलती हुई इसकी गरीबी सामने आ जाती है। बिहार में पचास हजार से अधिक कमाने वाले चार प्रतिशत से भी कम लोग हैं। ओबीसी में तैंतीस प्रतिशत परिवार गरीब है, सामान्य वर्ग में पच्चीस प्रतिशत, अति पिछड़े वर्ग में तैंतीस दशमलव छह प्रतिशत परिवार गरीब हैं और अनुसूचित जाति और जनजाति में सबसे अधिक बयालीस बयालीस प्रतिशत परिवार गरीब हैं। यह उस बिहार की सच्चाई है जो 20 साल से विकास विकास कर रहा है। कई बार विकास से ज्यादा विकास का नारा चल पड़ता है, जिसके शोर में हम बाकी चीजें नहीं देख पाते। गनीमत है कि बिहार सरकार और दो दशक से अधिक समय से सरकार चला रहे nitish kumar ने ही इस सर्वे को संपन्न कराया और सार्वजनिक कर दिया। बिहार मूलतः एक गरीब राज्य था, एक गरीब राज्य है। इस सर्वे से एक और बात सामने आई है, कई परिवारों ने अपनी आय नहीं बताई। बिहार भर में चार दशमलव चार सात प्रतिशत परिवारों ने बताया ही नहीं उनकी आय कितनी है। इसमें सबसे अधिक यादव हैं। चार दशमलव दो तीन प्रतिशत यादव परिवारों ने सर्वे टीम को अपनी आय से संबंधित जानकारी देने से इनकार कर दिया। कायस्थों में भी तीन दशमलव आठ सात प्रतिशत परिवारों ने जानकारी देने से इनकार कर दिया। सवर्ण परिवारों के चार दशमलव आठ पांच प्रतिशत, पिछड़े वर्ग के चार दशमलव एक आठ प्रतिशत, अत्यंत पिछड़े वर्ग के चार दशमलव चार चार और अनुसूचित जाति के चार दशमलव छह नौ प्रतिशत परिवारों ने आय का स्रोत नहीं दिया। तो हम करीब करीब चार प्रतिशत आबादी के बारे में बिल्कुल नहीं जानते कि इनकी मासिक कमाई कितनी है। बिहार की गरीबी ने दूसरे राज्यों को समृद्ध बनाया है। दो करोड़ लोग इस सर्वे के मुताबिक मिस्त्री, मजदूर और अन्य श्रेणियों के श्रम करते हैं। दो करोड़ लोग। इस सर्वे ने यह भी बता दिया कि बिहार में तैंतीस हजार से अधिक भिखारी हैं, अट्ठाईस हजार से अधिक कचरा बीनने का काम करते हैं। खेतिहर लोग एक करोड़ से अधिक हैं, स्वरोजगार करने वाले करीब चालीस लाख हैं, संगठित क्षेत्र में प्राइवेट नौकरी करने वाले करीब सोलह लाख हैं, असंगठित क्षेत्र में प्राइवेट नौकरी करने वाले करीब अट्ठाईस लाख हैं। करीब नौ करोड़ को गृहिणी विद्यार्थी की श्रेणी में रखा गया है। बिहार ने कई कड़वी सच्चाइयों का सामना किया। दरअसल जो बिहार ने किया उसे सभी राज्यों को करना चाहिए। अंधेरे में रहने के बजाय अंदाजा कर लेना चाहिए कि अंधेरा कितना गहरा है। बिहार सरकार ने जाति के सर्वे के साथ अपनी कई नाकामियों का दस्तावेज भी खुद ही सामने रख दिया। यह कम बड़ी बात नहीं।
आमतौर पर सरकारें गरीबी से लेकर आर्थिक विषमता का आंकड़ा छिपाती हैं, मानती नहीं हैं, लेकिन nitish kumar के नेतृत्व में महागठबंधन की सरकार ने अपनी कमियों और असफलताओं को भी सामने रख दिया। अब आप आधिकारिक तौर पर बिहार के बारे में जानते हैं कि राज्य की आबादी का 34% यानी चौरानवे लाख परिवार महीने में 6000 या उससे भी कम कमाता है। इस सर्वे के बाद गरीबी के नाम पर चलने वाली योजनाओं को सीधे उन चौरानवे लाख परिवारों तक पहुंचाया जा सकेगा। nitish kumar ने कहा है कि इन परिवारों को आर्थिक मदद के तौर पर एक बार में 2 लाख रुपए दिए जाएंगे, क्योंकि सरकार को मालूम है कि यह पैसा अब केवल चौरानवे लाख परिवारों को ही जाएगा। तिरसठ हजार लोगों के पास पक्के मकान नहीं हैं। अब जब सरकार जान गई है तो इन लोगों के लिए योजनाएं बनाना पहले से ज्यादा आसान रहेगा और प्रगति भी तेज हो सकती है। सरकार ऐसे लोगों को चालीस हजार रुपए की अतिरिक्त मदद देने जा रही है। आप जब भी पटना जाएं, गंगा नदी के किनारे जाइएगा, यहां नावें इतनी चलती हैं कि लगेगा कि आज भी नाव यातायात के प्रमुख साधनों में से एक है। इसी गंगा नदी में अरबों रुपए के कई पुल बन गए, मगर गरीब लोग पुल पार नहीं कर पाते हैं, वे नाव से ही नदी पार करते हैं। इस गरीबी के पीछे शिक्षा भी है। सर्वे के अनुसार 10% आबादी ग्यारहवीं बारहवीं तक पढ़ी है। कम पढ़ाई, कम कमाई और बहुत दवाई, यही बिहार है। 22% से अधिक लोग पहली कक्षा से लेकर पांचवी कक्षा तक पढ़े हैं। दुख भी होता है कि इन आंकड़ों को बताते हुए कि कैसा बिहार है। 90 के दशक के बाद उदारीकरण और 2 दशक से अधिक समय से विकास की राजनीति ने इस राज्य को कहीं का नहीं छोड़ा। यहाँ कोई नितिन गडकरी नहीं है, गंगा विलास जैसा नौका विहार नहीं है, मगर नावें यहाँ की गरीबी का हिस्सा हैं। इस सर्वे में बताया गया है कि पंचानवे प्रतिशत से अधिक बिहारियों के पास यातायात का कोई साधन नहीं है। गरीबी के कारण भी लोग नावों की सवारी करते हैं। जब सैंतालीस प्रतिशत बिहार बीस हजार से कम कमाएगा तो जाहिर है कम किराए की तलाश में रेलवे की साधारण ट्रेनों की तरफ दौड़ेगा। ट्रेनों में भीड़ होगी तो दरवाजे पर लटक कर जान जोखिम में डालकर यात्राएं करेगा। किराया बचाने के लिए टेम्पो और बस के ऊपर सवारी करेगा। आप बिहार के किसी भी स्टेशन पर जाइए, वहां पर लोगों की भारी भीड़ नजर आएगी और उनकी गरीबी भी। बिहार की आबादी तेरह दशमलव शून्य सात करोड़ है और बारह दशमलव चार आठ करोड़ के पास परिवहन का कोई साधन नहीं है।
पटना एयरपोर्ट पर उतरते लोगों का भाव ऐसा रहता है जैसे कैलिफोर्निया से उड़कर लंदन उतर गए हैं, मगर उन्हें भी पता है कि गरीबी से निकलकर गए थे, गरीबी में लौट रहे हैं। एयरपोर्ट के बाहर गाड़ियों की भरमार से लगेगा कि बिहार में कितनी अमीरी है। सबके पास बोलेरो, स्कॉर्पियो, सफारी, इनोवा और होंडा है, लेकिन सच यही है कि केवल शून्य दशमलव चार चार प्रतिशत के पास ही चार पहियों की गाड़ी है। आधे प्रतिशत लोगों के पास भी चार पहिए की गाड़ी नहीं है। अंठानवे प्रतिशत के पास किसी तरह की गाड़ी नहीं है। बिहार में 12 करोड़ लोगों के पास कंप्यूटर या लैपटॉप नहीं है। बिहार में एक करोड़ लोग खेती करते हैं, लेकिन केवल एक लाख सड़सठ हजार लोगों के पास ही ट्रैक्टर है। nitish kumar और tejashwi yadav को जातिवादी बताया जाने लगा। डर बिठाया गया कि नब्बे के दशक की जातिवादी राजनीति लौट रही है, हिंदू धर्म की एकता भंग हो रही है, मगर इन नेताओं ने रिस्क लिया, हिम्मत दिखाई, कदम बढ़ा दिया। केंद्रीय स्तर पर rahul gandhi भी जाति के सर्वे की बात करने लगे और प्रस्ताव पास कर दिया कि congress की केंद्र में सरकार बनेगी तो कास्ट सर्वे कराएगी। congress पार्टी ने विधानसभा चुनाव में भी कास्ट सर्वे को घोषणा पत्रों में शामिल किया है। इन्हीं का दबाव है कि आज bjp बिहार से लेकर देश भर में बोलने लग गई है कि हमने जाति की गणना का विरोध ही कब किया था। bjp को बताना चाहिए कि उसने समर्थन कब किया था।
modi जी भाषण में कहते हैं हिंदुस्तान में कोई जात नहीं है, सिर्फ गरीब है। modi जी, अगर हिंदुस्तान में कोई जात नहीं है और सिर्फ गरीब है तो आप अपने आप को 24 घंटा ओबीसी क्यों कहते हो? और नरेंद्र modi जी, ये भी मुझे बता दो, आपने ओबीसी का नाम प्रयोग करके बहुत फायदा उठाया, देश के प्रधानमंत्री बन गए, करोड़ों रुपए के आप सूट पहनते हो, 24 घंटा हवाई जहाज में उड़ते हो, तो ओबीसी शब्द का आपने प्रयोग किया और आज आप अपने भाषण में कहते हो कि हिंदुस्तान में कोई जात नहीं। modi जी, आप डरिए मत, आप एक काम कीजिए, जाति जनगणना के बारे में देश को बता दीजिए।
बिहार की गरीबी देश को चुभेगी और बिहार को भी। सबको दिख रहा था, बस इससे इनकार करना मुश्किल होगा। विकास की हवा हवाई बातों से हालात नहीं बदले। इस सर्वे से आम लोगों को भी दिखेगा कि उन तक विकास कितना पहुंच रहा है। इस सर्वे के नतीजों को लेकर गोदी मीडिया बेशक nitish kumar और tejashwi yadav से सवाल पूछ सकता है, बस गोदी मीडिया को याद रखना होगा कि यह आंकड़े उसके सर्वे से नहीं आए हैं, सरकार ने खुद उपलब्ध करा दिए हैं। पर इसमें भी एक दिक्कत होगी, गोदी मीडिया इस सर्वे को लेकर जब भी बिहार सरकार से सवाल करेगा, उसके सवाल प्रधानमंत्री modi तक भी जाएंगे। तब इंटरनेट से उसके रिसर्च में आ जाएगा कि प्रधानमंत्री modi ने आंकड़ों के साथ क्या किया है, आरटीआई के साथ क्या किया है। उसे बताना पड़ेगा कि 10 साल से केंद्र में रहने के बाद भी आज तक भारत में जनगणना नहीं हुई है। आखिर वे क्या छिपाना चाहते हैं? क्या मोनोरेल, वंदे भारत और बुलेट ट्रेन से भारत की तस्वीर को ढक रहे हैं? फ्लाईओवर और एक्सप्रेसवे बनाकर गरीबी छिपाई जा रही है। वंदे भारत लिख लीजिए, वंदे भारत भारत का नया फ्लाईओवर है। इससे ना तो ट्रैफिक जाम की समस्या दूर हुई और ना वंदे भारत से रेल यात्रियों की दिक्कतें दूर होने वाली हैं। शायद इसीलिए नरेंद्र modi जाति की गणना को लेकर हमलावर हो गए, उसका मजाक उड़ाने लगे। अब अमित शाह कहने लगे हैं कि हमने कभी विरोध नहीं किया, लेकिन बताना चाहिए कि अभी तक जनगणना क्यों नहीं कराई। जब बिहार करा सकता है तो भारत सरकार क्यों नहीं? इस देश में चुनाव हो जाते हैं, जनगणना क्यों नहीं हो सकती है? नमस्कार, मैं Ravish kumar.